इस वीडियो के अंदर हम डॉक्टर स्टेंज के उन सभी वर्जिन्स के बारे में बात करेंगे जो कि लिटरली बहुत ही जाता पाउर्फुल है तो ये वीडियो बहुत ही जाता इंटरस्टिंग होने वाली है इसलिए इसे पुरा हैं तक जरूर देखें लेकिन अगर आप हम जिसने सभी तरह के मेजिक को सीख रखा है डॉक्टर स्टेंज नियू योर्क सिटी के सेंटम सेंटोनम के मास्टर है और अर्थ के सौर्सरा सुपरीम भी रह चुके हैं बात करें डॉक्टर स्टेंज की पावर्स की तो डॉक्टर स्टेंज मेजिक मैनिपिलेशन करना जान हैं टेलीपोटेशन जानते हैं फ्लाइ कर सकते हैं और तो और अपनी प्रोटेक्शन के लिए शील्ड भी क्रियेट कर सकते हैं MCU के अंदर डॉक्टर स्टेंज बहुत पारफुल हैं और अपनी इनी पावर्स के दम पर वो काईसीलियस और दोर्मामू जैसे पारफुल करेक्टर्स को हरा चुके हैं और चार इंफिनिटी स्टोंस को होल्ड करे वे मैं टाइटन फैनोस को भी अच्छी टकर दे चुके हैं पर इन सब के भी उपर मार्वल सिनिमेटिक उनिवर्स के डॉक्टर स्टेंज अब डार्क होल्ड को भी रीड कर चुके हैं जिस वजह से अब उनके पास भी सिनिस्टर स्ट्रेंज जैसी थाड़ आया चुकी है और इनी सब रीजन्स की वज़ा से MCU के डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी में अपियर होने वाले अब तक के सबसे पाउरफुल डॉक्टर स्ट्रेंज है तो कॉमिक्स के अंदर मार्वल और डीसी कई बार कलाबरेट कर चुके हैं और उनके ऐसे ही एक कलाबरेशन का रिजल्ट है अमल्गम युनिवर्स अमल्गम युनिवर्स एक ऐसा युनिवर्स है जिसके अंदर Marvel और DC के बहुत से करेक्टर्स एक साथ मर्ज हो चुके हैं जैसे Batman और Wolverine, Iron Man और Green Lantern, Aquaman और Namor and Superman और Captain America और इनी में से एक Super Hero करेक्टर था Dr. Strange Fate जो कि Marvel के Dr. Strange और DC के Dr. Fate का combination था Dr. Fate DC Comics के अंदर एक powerful magician और sorcerer है और बात की जाए Dr. Fate की powers की तो Dr. Fate के पास भी Dr. Strange जैसे सारी powers है जैसे Teleportation, Telepathy, Hypnosis, Energy Manipulation, Flight और Teleganesis इसलिए जब Dr. Fate और Dr. Strange एक साथ मर्ज हो जाते हैं तब इनकी power levels infinite हो जाती हैं और ये नियर immortal बन जाते हैं और इसी वज़े से Dr. Strange Fate को रोकना या हरा पाना बहुत ही जादा मुश्किल है नमबर 3, Classic Dr. Strange Dr. Strange एक बहुत ही powerful character है जिन्होंने दुनिया को बहुत से बड़े खत्रों से बचाया है लेकिन Dr. Strange का ये version main timeline Dr. Strange से भी बहुत आगे है Classic Dr. Strange, Mephisto, Dormammu और Galactus जैसे powerful being से भी fight कर चुका है और fight करके उन्हें हरा चुका है और बात करें Galactus की तो Galactus को हराने के लिए Classic Dr. Strange को सिर्फ एक ही spell का यूज़ करना पड़ा था इसके अलावा इस Dr. Strange की power levels भी इतनी जादा है कि ये World Breaker Hulk जैसे powerful character को भी बिना किसी effort का हरा सकता है पर इन सबकी भी उपर Dr. Strange इतने जादा powerful है कि Beyonder जैसा most powerful character भी Dr. Strange की respect करता है और Marvel Comics के अंदर एक वक्त पर Eternity ने भी ये कहा था कि इस पूरे मल्टिवर्स में Dr. Strange इतना powerful sorcerer कोई भी नहीं है तो Evil Dr. Strange दोक्टर स्टेंज का वो वर्शन है जो कि हमें What If सीरीज में दिखा था इस Dr. Strange के यूनिवर्स के अंदर जब इसका accident होता है तब उस accident में अपने हाथों को खोने की बजाए ये अपनी love interest यानि क्रिस्टीन पार्मर को खो देता है यानि कि उस car accident में क्रिस्टीन की death हो जाती है जिसके बाद क्रिस्टीन की death को रोगने के लिए ये Dr. Strange magic सीखता है और Book of Caglius के सभी powerful entities को अपने अंदर absorb कर लेता है जिसके बाद उन सभी powerful entities की power इस Dr. Strange के अंदर आ जाती है ये Dr. Strange, The Fire Dragon, Red Dragon और Dark Dimension Demon जैसे सारे powerful entities को अपने अंदर absorb कर लेता है जिसके बाद Evil Dr. Strange multiverse के सबसे powerful beings में से एक बन जाता है तो Black Priest Dr. Strange पूरे multiverse के अंदर Dr. Strange का सबसे powerful version है दरसल Marvel Comics के अंदर कुछ multiverse के defenders exist करते हैं जिने Black Priest कहते हैं और ये Black Priest multiverse का balance बनाए रखने के लिए multiverse के अंदर समय समय पर अलग-अलग universes को destroy करते हैं और Dr. Strange इनी Black Priest के साथ मिलकर इनकी आई बनते हैं और universes को ढूणने में उनकी help करते हैं जिसके बाद ये Dr. Strange भी Black Priest की powers को gain कर लेते हैं और Black Priest की powers को hold करने के बाद वो बनते हैं Black Priest Dr. Strange ये Dr. Strange Black Priest की help भी इसलिए करते हैं ताकि जब Black Priest अलग-अलग universes को destroy करें तो वो उनमें Earth Planet को बचा सकें और दुनिया को safe रख सकें बात करें Black Priest Dr. Strange की powers की तो Dr. Strange का ये version सिर्फ एक word बोल करी पूरे universe तक को destroy कर सकता है और इसलिए Black Priest Dr. Strange Dr. Strange के सभी versions में सबसे powerful हैं आपको इन में से Dr. Strange का कौन सा version सबसे अच्छा लगा वो आप हमें comment करके ज़रूर बताए